तो गाइस मैं हूं ankit और आप देख रहे हैं Wrestling Fans Network. शुरू करते हैं गाइस सबसे पहले मंडे नाइट रॉ की प्रीव्यू से। तो कल होने वाला है रॉ का एक और ब्रांड न्यू एपिसोड एंड ये होने वाला है फास्ट टेन के बाद का पहला एपिसोड। तो क्या क्या हम लोग एक्सपेक्ट कर सकते हैं, क्या क्राउन ज्वेल की बिल्ड स्टार्ट होगी एंड डब्ल्यू डब्ल्यू ने क्या क्या कंफर्म किया है वो मैं आपको बता देता हूँ। तो सबसे पहले डब्ल्यू डब्ल्यू ने कंफर्म किया है बेकी लिंच और टेगन नॉक्स का मैच। ये पिछले वीक ही होने वाला था लेकिन चेंजेस हो गए तो इस वीक होने वाला है। बेकी लिंच डिफेंड करने वाली हैं अपनी एनएक्सटी की women's championship against Tegan Nox and match का आउटकम सबको बहुत अच्छे से मालूम है। बेकी लिंच यहाँ पे रिटेन करेंगी बट टेगन नॉक्स के लिए काफ़ी अच्छी अपॉर्चुनिटी है खुद को प्रूव करने की। बाकी इसके बाद डब्ल्यू डब्ल्यू ने कंफर्म किया है नाया जैक्स और रकील रॉड्रिगेज का मैच। ये एक मैसिव मैच हो सकता है, दोनों जायंट्स हैं विमेंस डिवीजन से। तो ऐसे में डब्ल्यू डब्ल्यू इस मैच को बुक करके देखना भी चाहती है कि फैंस का रिएक्शन क्या है मैच के बाद। तो देखते हैं ये मैच कैसा जाता है एंड कैसा परफॉर्म करती हैं दोनों सुपरस्टार्स, स्पेशली नाया जैक्स। इसके बाद कंफर्म है वाइकिंग रूल्स मैच जहां पे कि कोफी किंगस्टन फेस करेंगे आईवार को एंड ये वाला मैच जो है आईवार के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। रिसेंटली अपडेट निकल के सामने आई थी कि डब्ल्यू डब्ल्यू आईवार को एक सिंगल सुपरस्टार की तरह जो है आगे बुक करना चाहती है। तो ऐसे में डब्ल्यू डब्ल्यू एक्सपेरिमेंट कर रही है इन सिंगल्स मैचेस के साथ में एंड आईवार को कैसा रिएक्शन मिल रहा है वो डब्ल्यू डब्ल्यू देखना चाहती है। इसके अलावा आप लोग एक्सपेक्ट कर सकते हो कुछ नई फ्यूड्स जो कि किक ऑफ होंगी। मे बी Seth Rollins के लिए एक न्यू चैलेंजर हमें मिले, मे बी ऐसे ही कुछ अलग अलग न्यू फ्यूड्स हमें देखने को मिले कल के रॉ में। तो ऐसे में क्राउन ज्वेल के लिए बिल्ड भी कल से शायद स्टार्ट हो सकती है। आगे बढ़ते हैं गाइस, बात करते हैं अगली स्टोरी के बारे में जो कि John Cena को लेके। अभी देखो मंडे नाइट रॉ से ज़्यादा एक्साइटेड लोग हैं एनएक्सटी के लिए एंड पर्सनली मैं भी उनमें से एक हूँ, क्योंकि भाई सिंपल सी बात है कैसे नहीं होंगे। John Cena, Cody Rhodes, Paul Heyman, Becky Lynch, Asuka, Undertaker सब आने वाले हैं एनएक्सटी के अंदर, तो एक्साइटमेंट तो होगी। साथ में साइड बाय साइड वॉर भी चल रही है एईडब्ल्यू से, तो देखना भी है कौन जीतता है। वैसे कौन जीत रहा है सबको पता है, लेकिन स्टिल एक फॉर्मेलिटी वाली चीज़ है। John Cena अगेन हाइप करते हैं एनएक्सटी अपीयरेंस को अपने इंस्टाग्राम पे एनएक्सटी की फोटो पोस्ट करके। तो John Cena ने एक ट्वीट भी किया अभी कुछ देर पहले एनएक्सटी को हाइप करते हुए, तो फुल अपनी तरफ से John Cena एफर्ट्स दे रहे हैं कि भाई एनएक्सटी में व्यूअर्स लेके आऊँगा मैं, साथ में अंडरटेकर तो है ही भाई एक्स्ट्रा व्यूअरशिप के लिए। तो ओवरऑल एनएक्सटी कल कल नहीं सॉरी परसों जो है भयंकर मचाने वाली है, कल यूएसए के हिसाब से, हमारे हिसाब से परसों यानी कि वेडनेसडे को। तो देखना है एनएक्सटी सबको भाई मिस बिल्कुल नहीं करना है। देखते हैं एनएक्सटी का क्या हाल होता है इस वीक, कितने नंबर्स आते हैं। फिलहाल के हिसाब से John Cena अपने इंस्टाग्राम पे कुछ इस तरीके से हाइप करते हैं एनएक्सटी को उसकी फ़ोटो पोस्ट करके। आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं अगली स्टोरी के बारे में जो कि है Kevin Nash को लेके। बेसिकली Kevin Nash ने जो है रिएक्ट किया है एडम कोपलैंड यानी कि एज के AEW डेब्यू के ऊपर एंड वो काफ़ी कंसर्न्ड है एज को लेके। आखिर क्यों कंसर्न्ड है एंड क्या क्या कहा उन्होंने वो मैं आपको पहले पढ़ के बताता हूँ, फिर इसको ट्रांसलेट करता हूँ। तो कहते हैं Kevin Nash, ये वैसे ही इन्होंने अपने पॉडकास्ट the click वाले पॉडकास्ट में सारी बातें कही है, ठीक है, तो उनको पूरे क्रेडिट्स। ये कहते हैं I pray that Edge does not get hurt but he is a great addition One of the things, their style is so different than the WWE style. It's kind of an indie-rific, but I believe that bringing in somebody like Edge, he has always worked a main event style. I think you put him with one of those younger guys, stop some of the bad habits that some of the other guys have. तो इन्होंने बेसिकली कहा कि I hope, I pray, मैं ऐसा चाहूँगा कि एज जो है वहाँ पे हर्ट ना हो, एज इंजर्ड ना हो। ऑलरेडी एज की जो है आप सबको मालूम है हालात पहले कैसे रह चुकी है, एज कितने हर्ट हो चुके थे पहले, मतलब हर्ट दिल will breakup की बात नहीं कर रहा मैं, इंजरी की बात कर रहा हूँ। उनकी नेक इंजरी भाई कौन ही भूल सकता है। तो एज किस तरीके से वापस आए हैं वो हम सब ने देखा है एंड यही होप करते हैं Kevin Nash की एज जो है वापस से उस कंडीशन में ना जाएं, क्योंकि जिस तरीके से AEW की रेसलिंग स्टाइल है वो WWE से काफ़ी अलग है, काफ़ी इंडिरिफिक यानी कि इंडी रेसलिंग की तरह है। AEW काफ़ी अनसेफ है एंड ये हर कोई जानता है। जिस तरीके से हमने एग्जांपल्स देखे हैं कि वहाँ के सुपरस्टार्स लिटरली बहुत ज़्यादा रिस्क लेते हैं, इवन डेनियल ब्रायन जो है वहाँ पर जाके काफ़ी रिस्क लेने लगे, बीच में इंजर्ड भी हो गए थे वो, CM पंक भी इंजर्ड हुए हैं, तो मेनली वहाँ पे 90% सुपरस्टार्स इंजर्ड हो ही जाते हैं। तो एज के साथ ऐसा ना हो, यही होप करेंगे सब लोग। Kevin Nash कुछ ये कहते हैं, बाकी कहते हैं कि AEW के लिए वो एडिशन तो बहुत अच्छे हैं फॉर श्योर, मतलब सॉरी <laughs> मेरी वॉइस के साथ कुछ अलग सिस्टम हो रहा है। तो कहते हैं एज यहाँ एज के बारे में Kevin Nash कि AEW के लिए वो फॉर श्योर एडिशन तो बहुत अच्छा है, AEW के लिए काफ़ी ड्रॉ करेगा वो, वहाँ पे काफ़ी सारे नए सुपरस्टार्स के साथ वो अच्छे मैचेस फ्यूड्स दे सकता है। बस एक और चीज़ कंट्रोल करने वाली ये है AEW के लिए कि वहाँ पे जो कुछ लोग हैं जो कॉन्ट्रोवर्सीज में काफ़ी घुसे रहते हैं, उनकी जो बैड हैबिट्स है उसका असर एज के ऊपर ना पड़े, क्योंकि एज एक बहुत बड़े वाले लेजेंड है, तो उनके साथ ये खिलवाड़ नहीं होना चाहिए। ये कुछ कहना है Kevin Nash का। क्या आप लोग अग्री करते हो Kevin Nash की स्टेटमेंट से या फिर नहीं, कमेंट करके जरूर से बताना। आगे बढ़ते हैं गाइस, बात करते हैं अगली स्टोरी के बारे में जो कि Carlito को लेकर। तो वैसे भी Carlito को लेकर मैं आपको एक अपडेट बता चुका हूं कि जो Carlito है वो होने वाले हैं स्मैकडाउन रोस्टर का पार्ट एंड वो वहीं पे कम्पीट करेंगे, ऐसा कुछ बताया जा रहा है। अभी Carlito को लेकर प्लान्स क्या हैं WWE के पास वो मैं आपको बता दूं। एग्जैक्ट नहीं बता पाऊंगा कि ये फ्यूड है ये मैच है इन फ्यूचर, बट ये आपको जरूर से बता सकता हूँ क्योंकि अपडेट का कहना है कि जो Carlito है वो काफ़ी Massive Push रिसीव करने वाले हैं WWE से। अब वैसे भी Carlito काफ़ी एक मैसिव नेम है ऑलरेडी WWE के अंदर, तो ऐसे में उनको एक Massive Push मिले ये चीज़ कुछ बहुत ऐसे शॉकिंग भी नहीं है। तो Carlito को लेकर WWE के पास मेजर प्लान्स है, स्पेशली WWE ने काफ़ी टाइम लिया है Carlito को कॉन्ट्रैक्ट में साइन करने के बाद उनके लिए चीज़ें प्लान करने के लिए। तो WWE के पास काफ़ी मेजर प्लान्स हैं जो कि वो इंप्लीमेंट करेंगे Carlito को लेके। अब ये एग्जैक्ट प्लान्स क्या है वो बहुत ही जल्दी रिवील होंगे एंड आप लोग एक्सपेक्ट कर सकते हो कि क्राउन जूल के अंदर एक मैसिव मैच के अंदर Carlito होंगे। स्पेशली सऊदी अरेबिया के अंदर हमें ऐसे लेजेंड्स की नीड पड़ती है, तो ऐसे में जो है WWE Carlito को एक मैसिव मैच के अंदर डाल सकती है। देखते हैं ये किसके अगेंस्ट हो सकता है, किसके अगेंस्ट फर्स्ट फ्यूड होगी Carlito के ऑफिस से रिटर्न के बाद। लेकिन बताया जा रहा है कि WWE ने इतना टाइम लिया है तो कुछ मैसिव प्लान किया है एंड एक मैसिव प्लान है Carlito के लिए जो कि WWE अब इम्प्लीमेंट करेगी।
आगे बढ़ते हैं गाइस, बात करते हैं अगली स्टोरी के बारे में जो कि है Seth Rollins and Shinsuke Nakamura को लेके। तो इनकी फ्यूड शायद से अब खत्म हो चुकी है ऐसा लग रहा है, एंड Seth Rollins अब मूव ऑन करने वाले हैं इससे। Also same goes with Shinsuke Nakamura. लेकिन इस फ्यूड से आउटकम क्या आया, नाकामुरा तो भाई ऐसे हारते रह गए। तो ऐसे में डब्ल्यू डब्ल्यू बैकस्टेज जो है क्रेडिट्स दे रही है Seth Rollins को काफ़ी ज़्यादा कि उन्होंने शिंसुके नाकामुरा के करियर को रिवाइव करा है। ऐसा कुछ क्रेडिट मिल रहा है Seth Rollins को, इससे डिसएग्री भी नहीं किया जा सकता है क्योंकि Seth Rollins ने बहुत अच्छी फ्यूड दी है नाकामुरा के साथ। लेकिन कहीं ना कहीं मुझे लगता है कि रॉलिंस से ज़्यादा नाकामुरा क्रेडिट्स डिजर्व करते हैं, क्योंकि शिंसुके नाकामुरा ने अपने कैरेक्टर के साथ जिस तरीके से चेंजेस किए हैं, जितने वो एविल लग रहे हैं करेंटली, जितने वो लग रहे हैं कि भाई हाँ ये बंदा वहाँ से बिलोंग करता है, देख के पता चल जाएगा कि भाई जापानीज रेसलर है, एंड सिर्फ जापानीज नहीं बल्कि काफ़ी एविल जापानीज रेसलर है। तो नाकामुरा ने भी अपने कैरेक्टर पे काफ़ी वर्क किया, तो I hope जितना क्रेडिट रॉलिंस को मिल रहा है इस चीज़ के लिए उससे थोड़ा ज़्यादा नाकामुरा को मिला है, and specially W W creative team को भी उन्होंने ही मेनली ये वर्क करा है। तो ऐसे में रॉलिंस को काफ़ी क्रेडिट दिया जा रहा है कि भाई इसकी वजह से नाकामुरा का करियर रिवाइव हो गया। आखिरी स्टोरी कवर करते हैं BROCK Lesnar को लेके। भाई कितनी रंबलिंग्स है BROCK Lesnar को लेके। अभी सोशल मीडिया पे आपको 50 चीज़ें देखने को मिल जाएगी कि Brock Lesnar crown jewel, crown jewel, crown jewel. कोई तो कह रहा है Brock Lesnar, भाई कोई लिटरली किसी ने कहा Brock Lesnar versus Seth Rollins, मतलब मुझे इतनी हंसी आ रही कि भाई नहीं होने वाली चीज़, ऐसी चीज़ों पर आप लोग बिलीव मत किया करो। ना ही लेसनर वर्सेस रॉलिंस होने वाला है और ना ही लेसनर वर्सेस सीना। हालांकि लेसनर वर्सेस सीना स्टिल थोड़ा ज़्यादा लॉजिकल रहेगा लेसनर वर्सेस रॉलिंस से, क्योंकि रॉलिंस को लेसनर के अगेंस्ट डालने का कोई सेंस नहीं बनता। अब रॉलिंस टाइटल ड्रॉप करेंगे जब सीएम पंक आएंगे, उसके अलावा वो ड्रॉप नहीं करने वाला है। एंड लेसनर को बुला के रॉलिंस के सामने ला दो वर्ल्ड टाइटल के लिए, फिर हरा दो, तो उसका कोई सेंस बनेगा ही नहीं। तो ना ही लेसनर रॉलिंस को फेस करेंगे, ना ही लेसनर John Cena को फेस करेंगे। लेसनर का रिटर्न ही नहीं होने वाला पहले तो क्राउन जूल के लिए। लेकिन हाँ, रिटर्न की अगर बात करें तो एक आर्टिकल आया था स्पोर्ट्स कीरा की तरफ से, इसमें बताया जा रहा था कि पॉसिबल है, तो थोड़ी सी पॉसिबिलिटी है, बहुत ज़्यादा नहीं। डब्ल्यू डब्ल्यू करंटली डिस्कस नहीं कर रही है। अब मैं ऐसा नहीं कह रहा कि रिटर्न होगा ही नहीं, अभी के हिसाब से नहीं हो रहा है। अगर अपडेट आएगी तो मैं आपको बताऊंगा ज़रूर से, लेकिन अगर आपको ये चीज़ें कहीं सुनने को मिल रही है कि लेसनर वर्सेस Seth Rollins हो सकता है, मत बिलीव क्या करो भाई इन चीज़ों पे। लेसनर को टाइटल अपॉर्चुनिटी अब डब्ल्यू डब्ल्यू बहुत मुश्किल से ही देने वाली है, क्योंकि टाइटल अपॉर्चुनिटी दे के वापस उन्हें हरा देना इसका कोई सेंस बनेगा नहीं। तो ऐसे में मैं आपको यही बता सकता हूँ कि अभी के हिसाब से, आज जब मैं वीडियो बना रहा हूँ, अभी के हिसाब से क्राउन जूल के लिए कोई प्लान नहीं है BROCK Lesnar को लेके। आगे कुछ चेंज होता है मैं आपको पक्का बताऊंगा, अभी के हिसाब से कुछ भी नहीं है, तो इधर उधर कुछ भी बिलीव मत करना। फिलहाल इस वीडियो के लिए बस ये अपडेट है। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें चैनल को। आने वाले टाइम में ऐसे ही डब्ल्यू डब्ल्यू न्यूज़ और अपडेट पाने के लिए फॉलो कर सकते हैं आप लोग मुझे इंस्टाग्राम एंड ट्विटर पर, लिंक आपको मिल जाएगी डिस्क्रिप्शन में। व्हाट्सएप चैनल ज्वाइन कर सकते हैं, इसके भी लिंक है डिस्क्रिप्शन में। मिलता है अपने नेक्स्ट फिर काफ़ी इंटरेस्टिंग वीडियो में।